bhaiyaji kahin में आपका एक बार फिर स्वागत है। बातचीत के सिलसिले को जोड़ने के लिए एक बार फिर मैं आपके बीच में हाजिर हूं। ममता दी दो दिन से दिल्ली में हैं और कह रही हैं कि पूरे देश में अब खेला होगा और ये एक सतत प्रक्रिया है। दो हज़ार चौबीस में जब चुनाव होगा तो मोदी वर्सेस पूरा देश होगा। कोई भी नेतृत्व करे, ममता कहती हैं कि विपक्ष की एकता में कोई भी फेस हो, कोई भी नेतृत्व करे, उसे उन्हें कोई दिक्कत नहीं है। हम सच्चे दिन, अच्छे दिन नहीं, हम सच्चे दिन देखना चाहते हैं, ये वो कह रही हैं। उन्होंने अभी कुछ देर में अरविंद केजरीवाल जी से भी मुलाकात करेंगी। आज तस्वीर आप देख रहे हैं स्क्रीन पर, सोनिया गांधी से भी उन्होंने चार बजे के करीब मुलाकात करी है। लेकिन वो कहना क्या चाहती हैं और क्या कह रही हैं, जरा इस पर एक नजर डालते हैं, फिर लौटते हैं, फिर आगे की रूपरेखा तय करते हैं।
It was a very good meeting, positive meeting. I think the positive result must come out in the next future. देखिए, बीजेपी को हराने के लिए सबको एक होना जरूरी है। हम अकेला कुछ नहीं है, सब एक साथ में मिलके काम करना पड़ेगा। हम थोड़ा लीडर है, हम तो कैडर है, हम तो रोड का, हम तो स्ट्रीट का आदमी है।
मिलकर काम करना होगा और ये एक सतत प्रक्रिया है, लगातार चलनी पड़ेगी। दो हज़ार अठारह का आपका कर्नाटक का ध्यान रखिए चुनाव का, फिर दो हज़ार उन्नीस में कोलकाता ध्यान रखिए, और फिर इसी पर जुड़ा हुए सवाल हैं। लेकिन पलट कर जवाब जब दिया बीजेपी ने तो तेवर कुछ ये थे, ये इसको भी देखिए पहले।
आपको क्या लगता है अखिलेश यादव जी की पार्टी क्या चाहती है कि भारत का जो है स्वर्णिम युग वापस आ जाए? कदाचित नहीं। वो सिर्फ इतना चाहते हैं कि हमारे बच्चे कैसे सेटल हो जाएं। आपको क्या लगता है लालू प्रसाद यादव जी की पार्टी क्या चाहती है कि पूरे हिंदुस्तान में चमचमाती सड़कें बन जाएं? कदाचित नहीं। वो सिर्फ इतना चाहते हैं कि हमारे दो बेटे कैसे बस ठीक ठाक लग जाए, किनारे लग जाए, राजनीति में आ जाए। आपको क्या लगता है शिवसेना क्या चाहती है कि किस प्रकार से महाराष्ट्र उन्नत महाराष्ट्र बन जाए? बिल्कुल नहीं। वो सिर्फ किस प्रकार परिवार आगे बढ़े उसकी चिंता करती है। आपको क्या लगता है कि ये कांग्रेस पार्टी सोनिया जी, प्रियंका जी, राहुल जी घर में बैठ के ये चिंता करते होंगे कि फिर से हिंदुस्तान को सोने की चिड़िया बना देनी है? बिल्कुल नहीं। राहुल और प्रियंका कैसे राजनीतिक रूप से सेटल हो जाए, इनकी एक ही चिंता है। नरेंद्र मोदी जी जो किसी राजनीतिक परिवार से नहीं आते हैं, उनकी एक ही चिंता है, हिंदुस्तान को विकास के पथ पे सेटल करना है। इसीलिए जनता जनार्दन आपके इस विपक्ष के एक होने के नाटक को सब समझती है, अच्छे तरह से समझती है।
जी, तो ये कुछ तेवर थे जो आपने देखे, लेकिन मेहमानों की तरफ अब रुख करेंगे और बातचीत के सिलसिले को जोड़ेंगे। जो हमारे साथ आज मेहमान हैं उसमें बीजेपी की तरफ से आज बैटिंग करने के लिए डॉक्टर के के शर्मा साहब हमारे साथ मौजूद हैं। बीजेपी के प्रवक्ता डॉक्टर के के शर्मा का बहुत बहुत स्वागत है, thank you so much. Sunil Yadav ji Samajwadi party का पक्ष रखने के लिए हमारे साथ लखनऊ से जुड़ रहे हैं, बहुत बहुत शुक्रिया सुनील जी। बादल देवनाथ टीएमसी के नेता के तौर पर हमारे साथ जुड़ रहे हैं, बहुत बहुत शुक्रिया, thank you so much. Shubhrasta हमारे साथ हैं, फाउंडर the churn हमारे साथ जुड़ रही हैं, शुक्रिया Shubhrasta, thank you so much. और कुछ देर में हमारे साथ आनंद दुबे शिवसेना का पक्ष रखने के लिए हमारे साथ मौजूद रहेंगे, thank you so much. Debate का एक छोटा सा नियम है कि थर्टी सेकेंड्स ओपनिंग रिमार्क सबको देखने को मिलता है, सबको बोलने को मिलता है, उसमें कोई किसी को नहीं टोकता, मैं भी उसमें बीच में नहीं बोलता। और थर्टी सेकेंड्स के बाद डिबेट ओपन होती है, सबको अपनी अपनी बात कहने का मौका। लेकिन एक निवेदन मैं सबसे करना चाहूंगा, मर्यादा बहुत ज़रूरी है, सारे लोग देखते हैं, बाद में अच्छा नहीं लगता, कुछ कसैलापन रह जाए वो बहुत दुख देता है। मैंने अपनी डिबेट पर हमेशा ये कोशिश की है कि ऐसी चीज़ें ना हो और हम कोशिश तभी कामयाब हो सकते हैं जब सारे लोगों का सहयोग मिलेगा। एक के बाद एक बोले तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। Thank you so much. Thirty second सबसे पहले सुनील मैं आपको देता हूं, और जो बात कही गई आपने सुनी, क्या समाजवादी पार्टी भारत का स्वर्णिम युग वापस लाना चाहती है? अखिलेश की पार्टी चाहती है कि उनके बच्चे कैसे सेटल हो जाएं। विपक्षी एकता पर बात है। Thirty seconds yours Sunil Yadav
देखिए प्रतीक जी, ये बात किसने कही? ये बात उस पार्टी के प्रवक्ता कह रहे हैं जो दुनिया की सबसे झूठी पार्टी है, जो जुमलेबाज पार्टी है, जो धोखा देती है, जो पिछड़े और दलितों का आरक्षण छीनने पर भरोसा रखती है, जो संविधान के खिलाफ नागपुर के विधान से देश चलाना चाहते हैं। हाँ, अगर चमचमाती सड़क देखना तो आप आओ उत्तर प्रदेश, आप देखो उत्तर प्रदेश में माननीय अखिलेश यादव जी ने कैसे एक्सप्रेसवे बनाया है, जहां दुनिया के सबसे बड़े जहाज उतर सकते हैं। हाँ, आप आओ उत्तर प्रदेश, आप देखो कि अंतरराष्ट्रीय स्टेडियम कैसा बना है। हाँ, आप आओ उत्तर प्रदेश, आप देखो कि भारत का सबसे अच्छा पुलिस दफ्तर सिग्नेचर बिल्डिंग कैसी बनी है। आप आओ उत्तर प्रदेश, देखो कि अठारह लाख नौजवान लड़के लड़कियों को माननीय अखिलेश यादव जी ने लैपटॉप देकर के उनकी दिशा और दशा दोनों बदल दी है, उनके सपने पूरे किए हैं। क्योंकि चिड़चिड़ाहट इसलिए है, आप जान रहे हैं कि अब जब विपक्ष एक हो जाएगा, आपकी सारी पोल खुल गई, महंगाई पे आप घिर गए, अर्थव्यवस्था आपकी खराब हो गई, नौकरी आप दे नहीं पा रहे हैं, झूठ पे झूठ बोले जा रहे हैं, झूठ से आप कितने दिन चलोगे? इसलिए ये चिड़चिड़ाहट भारतीय जनता पार्टी की दिखाई दे रही है। इससे लगता है कि आप डर गए हैं और आपको डरना भी चाहिए, क्योंकि आप झूठ के आधार पर मुस्कुरा रहे हैं।
जी, शुक्रिया शुक्रिया सुनील यादव जी, शुक्रिया। आनंद दुबे जी शिवसेना का पक्ष रखने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं, और ये कहा गया कि क्या शिवसेना चाहती है कि महाराष्ट्र उन्नत महाराष्ट्र बन जाए? शिवसेना की चिंता है कि कैसे परिवार आगे बढ़ जाए। थर्टी सेकेंड्स आनंद दुबे आपके।
प्रतीक जी नमस्कार। सबसे पहले आपको इतिहास में पीछे ले चलता हूं, कुछ चीज याद दिलाता हूं। उन्नीस सौ पंचानवे शिवसेना ने और भाजपा ने मिलकर महाराष्ट्र में सरकार बनाई थी। उस समय आदरणीय बाला साहब ठाकरे जी चाहते तो स्वयं मुख्यमंत्री बन जाते, चाहते अपने किसी घर के सदस्य को मुख्यमंत्री बना देते, लेकिन उन्होंने ऐसा नहीं किया। उन्होंने निष्ठावान नेताओं को, मनोहर जोशी जी को, नारायण राणे जी को मुख्यमंत्री बनाया। तो सबसे पहले मैं आपको स्पष्ट कर दूं कि शिवसेना में कोई परिवारवाद नहीं है। हाँ, हमारे मुखिया आदरणीय बाला साहब ठाकरे जी हैं, उनके पुत्र उद्धव जी हैं, उनके पुत्र आदित्य ठाकरे जी हैं, लेकिन वह सब एक कार्यकर्ता के समान रूप में काम करते हैं, कोई बड़ा छोटे का भेद नहीं रखते और हम किसी सत्ता के लालच में सरकारों में नहीं आते। महाराष्ट्र की जनता शिवसेना से प्रेम करती है, वो चाहती है कि आदरणीय उद्धव ठाकरे जी के नेतृत्व में महाराष्ट्र में हम शासन करें, हम आग, आगे चलें। और अगर जिस दिन महाराष्ट्र के शिवसैनिक या देश के शिवसैनिक ये इच्छा प्रकट करेंगे कि भारत का भी प्रतिनिधित्व आदरणीय उद्धव ठाकरे जी करें, शिवसेना उसके लिए भी तैयार रहती है। इसके लिए आपकी यह बात को मैं काटता हूं कि शिवसेना केवल एक परिवार को बचाने के लिए राजनीति करती है।
जी
शिवसेना का परिवार पूरा देश है, पूरा महाराष्ट्र अपना परिवार समझती है, तब जाकर हम लोग आज पिछले चालीस पचास वर्षों से जनता के बीच में।
right sir, right sir, thank you so much. Thirty seconds आपके पूरे हुए और अब बीजेपी का थर्टी सेकेंड्स। और हमने अच्छे दिन बहुत देख लिए, अब हमें सच्चे दिन देखना चाहते हैं। मौका मिला तो वाराणसी जाऊंगी, वहां के अमरूद अच्छे होते हैं। मौका मिला तो मथुरा वृंदावन भी जाऊंगी। Doctor K K Sharma, thirty seconds आपके।
ऐसा है प्रतीक जी कि समुद्र में बहुत हमने बुलबुले उठते देखे हैं। हस्त्र क्या होता है ये आपको पता है। पानी में उठने वाले बुलबुले पानी में समा जाया करते हैं। ऐसे ही बहुत बड़ी लालसा के साथ में केजरीवाल जी दो हज़ार तेरह में बनारस गए थे, सारा विपक्ष साथ खड़ा हो गया था और बाद में एक नाम मात्र के लिए एक दो लोगों को साथ में रखा, वो भी बाद में चुनाव आते आते सिलेंडर कर गए। तो ऐसे ख्वाब देखने में कोई आपत्ति थोड़ी ना प्रतीक जी, उसमें कौन सा रुपया और पैसा लगता है। वो तो सुबह उठिए, जो मन में आइए बोल दीजिए, सपना है अपना, उसमें कोई बड़ी बात नहीं। हमने गठबंधन देखे हैं, जो आज स्क्रिप्ट आप गठबंधन का हम देख रहे हैं, मुझे प्रसन्नता होगी कि यदि गठबंधन बने, कोई सशक्त विपक्ष में गठबंधन बने और हमारे विरुद्ध चुनाव लड़ने की बात आए, हमें प्रसन्नता है इस बात की, बिल्कुल खुशी होगी ऐसा। लेकिन स्क्रिप्ट प्रतीक जी, आप तो सीनियर जर्नलिस्ट हैं, दो हज़ार सत्रह में भी आपने देखा कर्नाटका में बहुत लोग हाथ मिला के, बिल्कुल आप, मैं एक मैंने कहावत कहता हूं कि सांप और नेवला साथ खड़े मिले थे। मायावती हो, सपा हो, कांग्रेस हो और न जाने कितने दल, वहां पर हाथ में हाथ मिलाए हुए थे।
जी
और यही नहीं, वो दृश्य हमने कलकत्ता में भी देखा। लेकिन हम पूरे दो हज़ार उन्नीस तक पूछते रहे कि जरा ये तो बताइए कि कहां गठबंधन है, तो कहते थे सब तो विरोध में लड़ ही रहे। हमने हम पूछते थे कौन होगा आपका नेता, बोला ये तो सब हम मिलकर लड़ ही रहे हैं।
जी
तो वे दृश्य सारे प्रतीक जी हम लोग के समक्ष हैं, बिल्कुल हम सामने। एक उदाहरण देता हूं, आज के ही जो Rahul Gandhi जी ने जो बैठक बुलाई है, जिसमें वो भीगते हुए बारिश में वो कर रहे थे, उसमें भी तो एक नहीं हो पाए। जो नारा लेके Mamata Banerjee आई थी, वही TMC उससे बाहर हो गई।
T M C, right sir, right sir, right sir, thirty seconds आपके, राइट सर, थर्टी सेकेंड।
तो मैं ये पूछ रहा हूं कि कहां का गठबंधन?
दादा बादल देवनाथ मुस्कुरा रहे हैं, आप क्यों नहीं गए? आपके सामने तो बीजेपी ने प्रश्न उछाल ही दिया है, तो विपक्षी एकता पे तो वो सवाल कर रहे हैं दो हज़ार अठारह, दो हज़ार उन्नीस, और बोले कि उसमें तो कई चीजें हुई हैं, कई चीजें बीजेपी ने बोली है कि दोनों लोग भाई भाई भी बैठे थे साइकिल पर, क्या हुआ, तमाम सारे सवाल हैं। ममता जी ने कहा देखेंगे, यूपी का चुनाव भी देखेंगे।
प्रतीक
Thirty seconds yours.
प्रतीक जी, मेरा सब्जेक्ट तो मैं पढ़ा लिखा किया कॉमर्स और एल एल बी, लेकिन मेरा सब्जेक्ट हो गया पॉल साइंस, फिलोसॉफी और माइथोलॉजी का माइथोलॉजी। तो ये जो बात के के शर्मा ने कहा ना, मोर पा, पानी में उठते हुए बुलबुले, ये बुलबुले मतलब के के शर्मा जानते हैं, बुलबुले मतलब शिवलिंगो कहते हैं इसको, शिवलिंगो। और दूसरा बात, भाजपा को पता ही नहीं है ये बड़े बड़े जहाज दुनिया में डूबते हैं डूबते हैं, ये भी ये भी पता नहीं है। और दूसरा खुशी की बात है प्रतीक जी, आज पार्लियामेंट में फिर से वही आवाज उठा, खेला खेला होबे, मतलब खेल होगा, फिर से खेल होगा। इसलिए मैं इसलिए मैं कह रहा हूँ, दीदी ने आज सोनिया जी से मुलाकात की, मुला, मुलाकात के बाद चर्चा पॉजिटिव था, पॉजिटिव होने के बाद दीदी ने बाहर आया, प्रेस कॉन्फ्रेंस किया और सबके सामने, पूरे देश के सामने ये बात कहा, मैं एक स्ट्रीट फाइटर हूँ, मैं, मैं कैडर हूँ और सबको एकजुट होना पड़ेगा। लेकिन उससे पहले मैं फिर से मैं क्या मोदी जी को और भाजपा को मैं कहना चाहता हूँ, क्यों जलन हो रहा है? सोनार बांग्ला का तो वादा करके सोनार बांग्ला तो नहीं हुआ मैं, लेकिन हम सब हम सब पूरे देश को स्वर्णिम राज्य और सोनार देश हम बनाएंगे।
Ji right
और देश के लोगों के सामने फिर से मैं अनुरोध करूंगा, पूरे हर पॉलिटिकल पार्टी, हर राष्ट्रीय नेता को मैं अनुरोध करूंगा news eighteen India के माध्यम से, आप सब ममता दीदी को एक बार फिर से मौका दीजिए, क्योंकि दीदी का अनुभव है,
right right दादा चुनाव भी बाकी है, दादा चुनाव बाकी है, अभी बाकी है, अभी प्रचार जरूर, प्रचार जब होगा दादा, प्रचार होगा जरूर जरूर मौका मिलेगा।
दीदी दीदी अनुरोध मौका दीजिए, देश का मौका दीजिए, अच्छे दिन तो सच्चे दिन भी सच्चे दिन भी आना है। और मैं फिर से कहूंगा, दीदी उन्होंने क्यों, दीदी राजीव गांधी के समय युवा मंत्री था, पेट्रोल मिनिस्टर था, रेल मंत्री था, तीन बार का सी एम था, ये कह रहा हूँ।
Right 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 sir, right sir, right sir, thirty seconds, thirty second Shubhrasta, thirty second Shubhrasta, founder the channel, right.
प्रतीक जी, अभी बादल दा बोल रहे थे, मैं तो उनसे पूछना चाहती हूँ, इन्हीं mamata banerjee के बारे में इतनी बातें हो रही हैं, जो महिला अपनी जो महिला नेत्री अपनी अपनी कॉन्स्टिट्यूएंसी नहीं बचा पाई इस चुनाव में, वो भले ही आज वेस्ट बंगाल की नेता हैं, वो भले ही वहाँ की चीफ मिनिस्टर हैं, जो एक विधायक विधायक का चुनाव नहीं जीत सकती वो पूरे देश में नैरेटिव सेट करने की बात कैसे कह सकती हैं? और वो बात छोड़िए, इनके अपने विपक्ष के इतने सारे नेता हैं, इन्होंने अपने अपने सब ने अपनी अपनी पार्टी के बारे में अच्छी अच्छी बातें कह के बता दी। क्या अखिलेश यादव mamata banerjee को नेता मान करके उनको चीफ मिनिस्टर प्राइम मिनिस्टर पद का उम्मीदवार घोषित करके चुनाव लड़ने का मादा रखते हैं? नेशनल इलेक्शंस की मैं बात कर रही हूँ। यही समाजवादी पार्टी से बैठे हुए हैं। मैं पूछती हूँ, अखिलेश यादव जी के बारे में इतनी डेवलपमेंट नैरेटिव की इतनी अच्छी अच्छी कहानियां इन्होंने गढ़ी, तो क्या ये एक्सेप्ट करेंगे कि Rahul Gandhi का नेतृत्व ये ये मानने को तैयार हैं, प्रियंका वाड्रा का नेतृत्व मानने को तैयार हैं? ऑपोजिशन पहले आपस में समझ ले, सलट ले आपस में, जिसको बिहार में कहते हैं, आपस में ये लोग सलट लेना कि इनका ने, असली नेता कौन है, उसके बाद मुद्दों पे तो बात की ही जाएगी। मुद्दे भी ये लोग ऐसे उठा रहे हैं और ऐसे ऐसे कैंप से मुद्दे उठाए जाते हैं जो अपने आप में ही डिस्क्रेडिट कर दिए गए हैं। mamata banerjee ने इतनी लंबी लंबी बात की डेमोक्रेसी पे और पता नहीं किन किन चीजों पे, चुनाव आते के साथ जो कहर ढाया गया है वहां पर विपक्ष के नेताओं के साथ, कौन सी डेमोक्रेसी, कौन सी बात कर रहे हैं ये लोग? डेवलपमेंट नैरेटिव पे लगातार लंबी लंबी चर्चाएं की जाती हैं। जितने भी प्रवक्ता यहाँ पे बैठे, मैं उनसे पूछना चाहती हूँ, अगर आपका डेवलपमेंट मॉडल इतना ही बढ़िया था तो फिर दो हज़ार चौदह में जो सरकार बनी और जो फिर दो हज़ार उन्नीस में दोबारा चुन करके वो आई, वो क्यों आई? क्योंकि आपके डेवलपमेंट model से बड़ा development model था।
Right right Srivastava, right Srivastava, now the debate is open.
Vikas क्या हो और विकास किसका हो, इस पे बात जरूरी है।
प्रतीक जी,
Ji, debate is open now, the debate open है, वन बाय वन, बहुत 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 मर्यादा के साथ, वन बाय वन।
प्रतीक जी, प्रतीक जी, प्रतीक Answer देना है।
जी now, हाँ दादा बोलिए, debate is open now. जी
मैडम का बात मैडम का बात मैंने सुना, बहुत ही अच्छा लगा, लेकिन मैं उन्होंने ठीक से सुना नहीं। मैंने कहा और ममता दीदी ने कहा मैं स्ट्रीट फाइटर हूँ और मैं एक कैडर हूँ, सबको एकजुट होना चाहिए। और चर्चा भी आज दीदी ने कहा, सोनिया गांधी से चर्चा भी, मुलाकात हुआ, चर्चा भी पॉजिटिव था। दूसरा बात, मैडम ने ये नहीं कहा पूरे पूरे देश में मोदी जी दो हज़ार चौदह से दो हज़ार इक्कीस तक ना मेक इन इंडिया हुआ, ना डिजिटल इंडिया हुआ, ना हाई स्पीड ट्रेन हुआ, ना बुलेट ट्रेन हुआ, ना स्वच्छ भारत अभियान हुआ, ना बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ हुआ, ना गंगा जमुना सरस्वती संस्कार हुआ, ना पंद्रह लाख का पंद्रह पैसा ना मिला, ना हर साल दो करोड़ का नौकरी, कुछ नहीं मिला सर मैडम। इसलिए तो देश अच्छे दिन का बात तो मोदी जी बार बार कहता, लेकिन
श्रीवास्तव, श्रीवास्तव मैं आ रहा हूं, doctor K K Sharma, I am coming. Srivastava जवाब दे रही हैं। जी जी श्रीवास्तव,
का बात तो हम सब पेट्रोल का महंगाई
जी
श्रीवास्तव जवाब दे रही हैं।
कितना है और पूरा देश देश में देश क्या कैसे चल रहा है, डीजल
जी बादल दादा,
बादल दा, बादल आप सुनेंगे,
देखता है, आपसे दिन के जगह सच्चे दिन चाहिए।
बादल दादा सुन लीजिए ना,
दादा सुनेंगे आप, दादा सुनेंगे, राइट राइट
मैं ऐसे नहीं बोलूंगी प्रतीक जी, वो दादा चुप होंगे तभी मैं बोलूंगी, अपनी बात तभी रखूंगी।
बोला, हाँ दादा चुप हो गए जी।
बादल दा, सिंपल सी चीज है, आ, mamata banerjee किनके साथ चाय पी रही हैं, नाश्ता कर रही हैं, लंच कर रही हैं, डिनर कर रही हैं, उससे देश की जनता को क्या मतलब है? सोनिया गांधी के मुंह से कहवा देना कि mamata banerjee हमारी पूरी जो ऑपोजिशन है उसकी प्राइम मिनिस्टर कैंडिडेट ये होंगी, उसके बाद फिर हो जाए ममता वर्सेस मोदी। लेकिन आप लोग ये तो करने का मादा ना तो mamata banerjee में है, ना ही सोनिया गांधी में है। सोनिया गांधी को अपने दो जो बच्चे हैं, अल्हड़ बच्चे, उनको पहले तुष्ट कर लें, दोनों में पहले डिसाइड करवा लें कि भाई किनको नेता बनाना है नहीं बनाना है। देश की जनता के सामने अभी कोई ऑल्टरनेटिव नहीं है, ये बात आप समझिए। और जब तक जिस विपक्षी एकता की बात कर रहे हैं, वो विपक्षी एकता आपस में ही आप लोग लंच पे बैठे, डिनर पे बैठे, एक दूसरे के साथ माथा फुटोवल करें, जो करें, बट आपका नेता कौन है ये तो बात बात सामने लेकर के आए ना, किस मुद्दे पे चुनाव लड़ना चाहते हैं वो तो सामने लेकर के आए।
सुनील यादव जी, सुनील यादव, सुनील यादव, मैं आ रहा हूं दादा, आ रहा हूं, जैसे आप वेट सुनील, हाँ
सेकंड
प्रतीक जी,
जी, सुनील यादव को बोलने दीजिए, बोलने दीजिए सुनील को बोलने, दादा आ रहा हूं मैं।
देखिए प्रतीक जी, मैं प्रतीक जी मैं सुन रहा था, एक तो जो उत्तर प्रदेश में माननीय अखिलेश यादव जी ने काम किया उसको कहानी बताया जा रहा है, तो मैं तो मैडम से कहूंगा आप एक बार उत्तर प्रदेश घूम जाइए आके, और आप किसी से पूछ लीजिए योगी जी का एक काम, योगी सरकार का एक ऐड चलता है, आपके भी चैनल पे चलता है, एक मिनट का है, और मुझे लगता है कि उसमें एक भी काम योगी जी का नहीं है, बीजेपी का नहीं है एक।
हाँ जी सुनील जी, उत्तर प्रदेश की है वो जी।
और मुझे लगता है कि जिस तरीके से के के शर्मा जी ने बात रखी या जो घमंड झलक रहा है भारतीय जनता पार्टी का प्रतीक जी, इसी तरीके का घमंड एक जमाने में कांग्रेस को था। याद करिए उन्नीस सौ सतहत्तर में लगता था कि इंदिरा गांधी को कोई हरा ही नहीं सकता, कोई हरा ही नहीं सकता, और छोटे छोटे दलों ने मिल करके सिर्फ कांग्रेस को नहीं हराया, इंदिरा गांधी भी रायबरेली से हारी चुनाव।
क्या बात है, क्या बात है सुनील जी, वाह क्या बात है सुनील जी, हाँ जी,
और आप फिर आइए उसके बाद दस साल बाद उन्नीस सौ अट्ठासी में जनता दल बना, फिर भी कांग्रेस हारी।
राइट
तो ये जो घमंड है ना कि हम राजा, हमें कोई नहीं हरा सकता, ये घमंड रावण को भी था। लेकिन भगवान राम ने किसकी सेना, छोटे छोटे लोगों की सेना बना करके जब आप जनता के खिलाफ फैसला करते हैं, नोटबंदी जनता के खिलाफ थी, आपका फैसला कोरोना में आप सही फैसला नहीं ले पाए, रोजगार खत्म हो गए, आपके अपने चाहने वाले उद्योगपति देश का पैसा लेकर के भाग गए।
राइट सुनील, बहुत अच्छी डिबेट जा रही है, बहुत अच्छी डिबेट है और everybody is waiting. Very good Sunil, आपने आपने पॉइंट बहुत अच्छा रखा।
क्या बात कर रहे हैं आप? तो इसलिए जी जी
मैंने आपकी आप जी जी आप अपना अपना सेंटेंस कंप्लीट कर लीजिए सुनील।
मैं मैं जवाब देता हूं,
तो इसलिए
हाँ सुनील, हाँ मैं दे रहा हूं।
मैं मैं जवाब देता
घमंड नहीं करना चाहिए।
राइट सुनील, राइट राइट, घमंड नहीं करना।
मैं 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 जवाब देता हूं।
Doctor K K Sharma, doctor K K Sharma, मैं आपको बोलने का दे रहा हूं दस सेकेंड।
अरे पूरी बात सुन लो फिर जवाब दे दो आप
जा मैं डॉक्टर के के शर्मा, मैं आपको टाइम दे
देखिए
पूरी।
रहा हूं, बस दस दस सेकेंड, दस सेकेंड।
प्रतीक जी, प्रतीक जी,
सुब्रास्ता, तो सुब्रास्ता को जोड़ना चाह रही है दस सेकेंड के लिए।
मैं हाँ मैं मैं बोल
जी मैं दे रहा हूं, आपके पास ही आ रहा हूं,
जी प्रतीक जी,
दूं, मैं बोल लूं,
ऑफकोर्स मैं आ रहा हूं सर,
मैं सिर्फ इसलिए जोड़ना
मैं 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 बोलूं पर
डॉक्टर साहब मैं आ रहा हूं, आपके पास ही आ रहा हूं।
जी प्रतीक जी
पहले आप बोल लीजिए, चलिए सुब्रास्ता करिए, आप बोल लीजिए।
मैं बोलूं प्रतीक जी,
मैं इसलिए
मैं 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 बोल देता हूं फिर आप सुभाष जी। हाँ मैं बोल, मुझे आश्चर्य हुआ प्रतीक जी, मुझे आश्चर्य मुझे आश्चर्य हुआ प्रतीक जी, जो राम भक्तों की निशंस हत्यारे हैं वो आज राम की मर्यादा की बात कर रहे हैं आपके चैनल में बैठ के।
जी बोलिए बोलिए, क्या क्या जी बोलिए जी। हाँ
शर्म नहीं आती इनको? ये समाजवादी निशंस राम भक्तों को यह, अरे अरे अभी सुन लो भैया, अभी अभी अभी
ओहो, नहीं मुद्दे पे आओगे, डेवलपमेंट पे नहीं बात कर सकते ना, इसीलिए मैं कहता हूं चोर की दाढ़ी में तिनका।
राम
एक कहावत हमारी भी सुन लो ना, चोर की दाढ़ी में तिनका।
अरे सुनते लो भाई, सुन तो लो, अरे सुन लो ना, मैं बात कर रहा हूं, मैं डेवलपमेंट में आ रहा हूं, लेकिन अरे अरे एक बार तो आईना दिखा दूं कि अरे प्रतीक जी रोकिए इनको, प्रतीक जी रोकिए, प्रतीक जी इनको रोकिए, इनको प्रतीक जी इनको रोकिए पहले, ये बहुत काहे के लिए अग्रेसिव हो रहे हैं।
अब बताओ किसकी दाढ़ी में तिनका? नहीं बताओ किसकी दाढ़ी में तिनका? देखो आप कुछ बोलो ना बोलो, पूरा देश जान रहा है किसकी दाढ़ी में तिनका है।
मैंने तो एक लाइन बोली, इतनी बड़ी मिर्ची लग गई इनको, है
प्रतीक जी हमें रोक सकते हैं, लेकिन हम भाजपा रोकने जा रहे हैं, हम भाजपा रोकने जा रहे हैं।
ना ना रुक जाइए, रुक जाइए, सुन तो सुनील जी रुकिए तो मैं बात करूंगा आपसे, आपकी आपकी पहले प्रतीक जी रोकिए
आप आओ ना, डेवलपमेंट की बात करो ना, रोजगार की बात करो ना, आप कोरोना पे बात करो, आप बात करो कि कांग्रेस के जमाने में इस
हाँ हाँ हाँ
इनको, मैं ऐसे नहीं बोलूंगा
देश का पैसा विदेशी कंपनियों में ज्यादा जमा
हाँ जी जी सुनील जी, सुनील जी ने सवाल उछाल दिए,
प्रतीक जी, मैं ऐसे नहीं बोलूंगा,
था या मोदी जी के नेतृत्व में ज्यादा जमा हो गया।
सुनील जी ने सवाल उछाल दिए, क्या क्या जी जवाब देंगे जी, क्या क्या जवाब देंगे जी जी।
आप क्यों नहीं बात करते? आप करिए बात।
मैं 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 डेवलपमेंट की बात करूंगा, मैं करूंगा पहले, लेकिन मैं जो जवाब तो पॉलिटिकल आप सुन लीजिए ना, अरे सुन तो लो, अरे लग गई ना मिर्ची।
हर बार भगवान राम के पीछे क्यों छिपते हो? काम रावणों के करते हो और जब मौका आता तो छिपते राम के पीछे हो। तो भगवान राम के पीछे मत
प्रतीक जी बंद कराइए, ऐसा डिबेट
हाँ
छिपो।
मैं करने नहीं आया।
हाँ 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 नहीं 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 आइए क्या क्या जी आइए, जवाब दीजिए।
प्रतीक जी ऐसा डिबेट आप चाहते हैं मैं नहीं करूंगा मैं।
नहीं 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 जवाब दीजिए। आप आप हाँ आप आप हंस के ही बात कर रहे हैं, आप हंस के बात करिए डॉक्टर साहब जी जी।
हाँ इनका पहले वो बंद कराइए, बंद कराइए। मैं मैंने तो ये नहीं नहीं मैं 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 मैंने बिल्कुल एक ही लाइन बोला, आप बंद कराएंगे
आप जवाब दीजिए, भगवान राम के पीछे छिप रहे तो रावण वाला काम क्यों कर रहे हैं?
हाँ हाँ सुनील जी सुनेंगे, सुनील जी सुनील जी सुनेंगे, सुनील जी सुनेंगे जी जी।
तो प्रतीक जी ऐसा नहीं होगा, आप बंद कराइए इनको पहले।
क्या क्या जी बोलिए, डॉक्टर साहब बोलिए।
अरे पूरा देश सुन रहा है सात सालों से, हम भी सुन रहे हैं।
मैंने प्रतीक मैंने प्रतीक जी इसलिए कहा क्योंकि आप देख लीजिए अब इनको इनको बत्ती मिर्च लग रही है तो मैं क्या, आप प्रतीक जी ऐसे क्या डिबेट करा रहे हैं आप?
नहीं नहीं आप बोलिए, नहीं बोलेंगे आप बोलेंगे नहीं डॉक्टर
ऐसा डिबेट नहीं हो सकता है।
मिर्च नहीं लग
सुनील
ये
रही, मैं कह रहा
जी सुनील जी
समाजवादी गुंडे जो हैं
हूं हमारी भी गांव में एक कहावत
सुनील जी सुनील जी
ये, ये टीवी में भी गुंडागिर्दी करेंगे, ये ये गुंडे टीवी में भी
है कि चोर की दाढ़ी में तिनका। अब बताओ किसकी दाढ़ी
नहीं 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 नहीं
गुंडागिर्दी कर रहे हैं,
में तिनका है?
सुनील जी सुनील जी सुनील जी प्लीज।
क्या बात है, आपके चैनल में गुंडागिर्दी हो रही है।
सुनील जी होता यह कि वो बोलने में फिर तारतम्य टूटता है, तारतम्य टूटने लगता है।
<laughs>
डॉक्टर साहब डॉक्टर साहब बोलिए, डॉक्टर साहब बोलिए जी बोलिए, जवाब दीजिए सुनील जी ने
हाँ हाँ मैं
आप ये कहिए कि
जो पूछा।
मैं ये कह रहा हूं, मैंने मैंने प्रतीक जी प्रतीक जी अब देखिए प्रतीक जी मैं क्या कह रहा हूं, इन्होंने राम की बात की, इसलिए मैंने कहा कि राम के जो राम भक्त के हत्यारे हैं आज उनको शर्म नहीं आ रही है, आज वो राम भक्त का आदर्श उन्हें सिखा रहे हैं।
झूठ बोलने में तारतम्य टूटता है,
तो इसलिए मैंने, और विकास की जहां तक बात है, अरे दो हज़ार बारह से लेके इन समाजवादियों ने सत्रह तक अपने विकास का अपने विकास का जो है पूरा रोना रोया दो हज़ार सत्रह।
तो आप राम भक्त के सच्चे भक्त हैं ना, चंदा चोर? आप सच्चे भक्त हैं जो भगवान राम के मंदिर की जमीन में भी कमीशन खा गए।
अरे भैया काहे को आग लगती है, इतनी बड़ी मिर्ची क्यों लग रही है?
आप रावण वंशज हो सकते हैं, कहां चोला ओढ़ करके कह रहे हैं कि हम राम भक्त हैं?
आखिर गुंडे हो, आखिर आप आप जो है समाजवादी समाजवादी पार्टी जो गुंडागिर्दी करती है।
आपकी सरकार में राम राज्य का कुछ भी झलकता है?
प्रतीक जी मिर्च लग रहा है, मैं क्या करूं, मैं कैसे बोलूं बताओ आप।
कुछ भी झलकता है?
देखो, जब आप पिछड़ों का आरक्षण छीनोगे तो हम आपको गुंडे लगेंगे, जब आप दलितों का उत्पीड़न करोगे तो हम गुंडे लगेंगे।
नहीं नहीं, आप मुझे, अब मैं क्या बताऊं, कैसे बोलूं, आप बंद कराइए, ऐसा नहीं होगा। नहीं नहीं, गुंडे तो आप है ही है। अरे समाजवादी तो गुंडों के नाम से ही जानी जाती है भाई।
अगर गुंडे लगेंगे तो आप लगने दीजिए, लेकिन हम पिछड़ों का, दलितों का आरक्षण नहीं छीनने देंगे।
एक मिनट प्रतीक जी, इनको बंद कराइए, मैं डिबेट नहीं करूंगा ऐसे, मैं बंद करूंगा।
हम बहन बेटियों का चीर हरण नहीं होने देंगे। आप अगर गुंडा कहते हो तो कह लीजिए, हाँ हैं गुंडे।
सुनील जी, सुनील जी, सुनील जी, सुनील जी, सुनील जी, सुन लीजिए, सुन लीजिए, सुन लीजिए, सुन लीजिए, सुन लीजिए, सुनील जी सुन लीजिए। हाँ शुभ रास्ता।
आप इनको रोकेंगे नहीं प्रतीक जी तो मैं डिबेट नहीं करूंगा।
हाँ नहीं नहीं, देखिए देखिए वो बोल रहे थे, मैंने उनको बोला है, ऐसा नहीं है, अब परेशान मत होइए डॉक्टर साहब। जी बोलिए।
नहीं, बोलने से नहीं होता प्रतीक जी, बिल्कुल।
हाँ
अभी आप अपना तीन से चार मिनट का डिबेट केवल इस बात के लिए बर्बाद कर रहे हैं क्योंकि उनको बीच में उनके पास
सच बोलना, लेकिन
सुनील जी, सुनील
जवाब नहीं है, मेरी जवाब से
जब भी जो कुछ भी बोलना
जी
तकलीफ हो रही है।
सच बोलना।
शुभ रास्ता जी।
हाँ, इनको बंद करिए ना।
हाँ ठीक है, आप अब सुनील जी राइट राइट सुनील जी अब आप बोलेंगे नहीं, बोलेंगे नहीं, डॉक्टर के के शर्मा को जवाब दे लेने दीजिए, फिर आप जवाब दीजिएगा, पूरा जवाब सुन लीजिए
मुझे समाजवादी गुंडों के झूठ से सबक नहीं लेनी है, मुझे समाजवादी गुंडों के झूठ से सबक नहीं लेनी है। अब मैं बोल, हाँ हाँ,
आप
उनका।
मैं अब अब मैं
पिछड़े और दलितों का
हाँ
विकास पे आता हूं, मैं मैं पूरे विकास
हक छीनोगे तो जैसे
ऑडियो डाउन,
पे आता हूं, मैं
समझाना पड़ेगा वैसे समझाएंगे
audio down, audio down.
विकास पे आता हूं।
आपको।
जी जी बोलिए बोलिए।
ये देखो, ये ये देखिए, ये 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 टीवी के गुंडे को देख लीजिए इनको।
नहीं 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 गुंडा शब्द ना बोलिए बार बार, मानो अच्छा नहीं लगता।
तो अब मैं कह रहा हूं कि विकास, सर आपके सामने सरेआम गुंडागिर्दी कर रहे हैं, इसके बावजूद आप प्रतीक जी कह रहे हैं, ये कौन सा विश्लेषण हुआ आपका?
जी आप बोलिए बोलिए
आश्चर्य कि किसी को बोलने न देना, किसी का हक छीन लेना, ये तो गुंडागिर्दी होगी ना।
बोलिए बोलिए
मैं ये कहना चाहता हूं प्रतीक जी कि दो हज़ार दो हज़ार बारह से लेकर दो हज़ार सत्रह तक इन्होंने अपने चमचमाती सड़क का रोना रोया, खूब गाया, जनता ने इन्हें, उत्तर प्रदेश की जनता ने इनको जवाब दे दिया।
जी बोलिए आप। हाँ
दो हज़ार सत्रह से दो हज़ार उन्नीस तक गाया, फिर से उसी चमचमाती सड़क का जो, उसके बाद जो उत्तर प्रदेश की जनता ने इनको जो है दो थप्पड़ लगा के किनारे लगा दिया। इस हैसियत का भी नहीं छोड़ा कि पचास सीट आ जाए इनकी। इसके बावजूद दो हज़ार उन्नीस के बाद, इतने के बाद, अब मैं कह रहा हूं, अब ये दो हज़ार बारह से लेके बारह साल तक उसी रोना को रो रहे हैं, जनता सुनने को तैयार नहीं इनको, लगातार इनको चुनाव हरा रही है।
कितने बनाए, कितने रोजगार दिए, आप बताइए ना। अरे आप बताइए कितनी गड्ढा मुक्त सड़कें हो गई उत्तर प्रदेश में? क्या बात कर रहे हो? अरे कुछ तो बहस करो सही।
अब मैं आता हूं गठबंधन पे, अब मैं गठबंधन पे आता हूं।
गोल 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 झूठ क्या मिल जाएगा आपको?
इसके इन, इनके गठबंधन, इनका गठबंधन देखो, एक दो छोरों का गठबंधन था, कांग्रेस और अखिलेश का। उत, दो उत्तर प्रदेश के दो छोरे, उत्तर प्रदेश की जनता ने इनको छुहारा बना के वापस भेज दिया दोनों को। फिर बुआ और भतीजे का इनका गठबंधन बना, यही चीज ये रोते थे। आज जो है उसे भी जनता ने नकार दिया। आज ये गठबंधन की बात ही नहीं कर रहे हैं, क्योंकि Sonia के आज वो Mamata Banerjee के
ठीक है, right sir, taken your view, taken your view sir, right sir, taken your view. Doctor K K Sharma, taken your
लेकिन
गठबंधन की बात, ये
view.
डेवलपमेंट पे बात नहीं करोगे ना,
बात ही नहीं कर पाएंगे।
Right sir, दस सेकंड क्लैरिफिकेशन देंगे समाजवादी
विकास पे बात नहीं करोगे,
गठबंधन पे बहस नहीं
पार्टी then आनंद दुबे।
रोजगार पे बात नहीं करोगे।
करोगे ना, गठबंधन पे बहस नहीं करोगे ना।
दस सेकंड, दस सेकंड सुनील यादव को, दस सेकंड, दस सेकंड सुनील यादव को क्लैरिफिकेशन के लिए जी, दस सेकंड सुनील यादव क्लैरिफिकेशन।
कमाल के झूठे लोग हो भाई आप लोग। देखिए प्रतीक जी, मैं तो आपके कार्यक्रम में केवल यह समझना चाहता हूं कि ये भारतीय जनता पार्टी के झूठ बोलने की ट्रेनिंग कहां होती है और कैसे ये लोग बिल्कुल साफ झूठ बोल लेते हैं।
जी जी
मैं कह रहा हूं कि साढ़े चार साल से उत्तर प्रदेश में आपकी सरकार है, योगी आदित्यनाथ जी मुख्यमंत्री हैं, एक यूनिट बिजली उत्पादन पर आपने काम नहीं किया।
सुनील जी, सफाई में होती है, सफाई में सफाई में गुंडागिर्दी सिखाई जाती है। आपके समाजवादियों की ट्रेनिंग सफाई में होती है, जहां गुंडागिर्दी कैसे की जाती है सफाई में, और कैसे लड़ कैसे वहां पर डांस देखा जाता है, कैसे वहां कैसे वहां नचनिया को नचाया जाता है, ये सब वहां सफाई में देखने को आपके यहां मिलता है।
एक, अरे सुन लीजिए, अब देखिए, अब अब आप क्या है, आप साधु हैं, बीच में नहीं बोलने दे रहे हैं। देखिए, इनकी नियत और इनके पास विजन नहीं है काम करने का।
Right.
झूठ, झूठ और झूठ,
अरे विजन, आपके पास विजन,
Srivastava, Srivastava,
झूठ के आधार पर बनी ये
आप आप vision
then then then
party,
की बात कर रहे हो,
Shiv Sena,
झूठ और
आप विजन की बात कर रहे हो
Srivastava then Shiv Sena.
जासूसी के आधार पर बनी है ये पार्टी।
Sunil Yadav, आप विजन की बात कर रहे हो।
विपक्षी, right sir, right sir, taken your view. Doctor K K Sharma, I have taken your view, clarification भी लिया सुनील यादव से।
झूठे हो।
श्रीवास्तव दस second, then Anand Dubey, I am coming to you. Ji Srivastava, Srivastava दस सेकंड।
जी प्रतीक जी, मैं बस सिंपल मैं सिंपल सर्चेस कर रही थी, कुछ रिपोर्ट्स की सर्चेस कर रही थी, किसने कोविड के दौरान किस मैनेजमेंट, किस स्टेट के मैनेजमेंट को क्या कहा, ये सब देख रही थी।
जी जी
और मैंने यही रियलाइज किया कि यही सुनील यादव जी जो इतनी दुहाई दे रहे हैं कि बहुत सारा डेवलपमेंट हो गया था अखिलेश यादव जी के कार्यकाल के दौरान, बुंदेलखंड में पानी पीने की व्यवस्था नहीं है, ये हम लोगों को पता है।
जी जी जी
आज़ादी के सत्तर साल से ऊपर हो गए, यही सुनते रहे कि उत्तर प्रदेश में ऐसे इलाके हैं जहां पानी की व्यवस्था नहीं है। वो उत्तर प्रदेश जहां गंगा और जहां मां गंगा और मां यमुना अनवरत बहती रहती हैं, वहां पानी की व्यवस्था नहीं थी। पहली बार योगी सरकार ने बुंदेल बुंदेलखंड रीजन में पानी की व्यवस्था करने का न केवल निर्णय किया, बल्कि अभी अभी जाकर के मॉनिटरिंग भी की गई है उस परियोजना की। चौवालीस परियोजनाएं जो कि पूरे देश में चल रही हैं, सबसे अग्रणी रहा है उत्तर प्रदेश उनको सुनियोजित तरीके से चलाने में। आप जी एस डी पी की बात कीजिए, वो जी एस डी पी बढ़ करके ऑलमोस्ट डबल हो चुका है स्टेट का। आज उत्तर प्रदेश पूरे देश की की जितनी भी छोटी छोटी अर्थव्यवस्थाएं हैं, राज्यों को अगर हम अर्थव्यवस्था माने तो सेकेंड लार्जेस्ट अर्थव्यवस्था है। ये किस डेवलपमेंट की बात कर रहे हैं सुनील यादव? और मैं इस बात को, मैं उत्तर प्रदेश से ही हूं सुनील जी, इसीलिए मुझे आप ज्ञान न दें कि मुझे उत्तर प्रदेश का दौरा करने की जरूरत है। मैं उत्तर प्रदेश का दौरा पिछले तीन चार वर्ष से कर रही हूं और मैं आपको बता सकती हूं कि जो आज सेफ्टी महिलाओं को लेकर के है, मेरी अपने, मैं पारिवारिक बात करना चाहती हूँ प्रतीक जी दस सेकंड के लिए। मेरी अपनी सासू माँ जो कि पहले निकलती नहीं थी अखिलेश यादव जी के रूल में, बाहर निकल के वो योग के लिए नहीं निकल पाती थी, वो आज धड़ल्ले से साढ़े तीन चार बजे निकलती हैं, योग करके वापस आती हैं। ये एक आम उत्तर एक उत्तर प्रदेश की आम महिला की मैं बात कर रही हूं। तो ये सब लफाजी मत करें टेलीविजन पर कि क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है।
राइट राइट Srivastava, Anand Dubey, Anand Dubey,
जनता जान रही है तभी तो इलेक्ट कर रही है ना भाई लीडर्स को। और डेमोक्रेसी में अभी तो जी
Prateek ji,
Anand Dubey, right, very quick, Ram Anand Dubey.
Prateek ji बोलो।
हाँ जी बिल्कुल आनंद दुबे, आप ही का चांस है जी।
प्रतीक जी, किसी जमाने में पच्चीस पार्टियों की गठबंधन करने वाली भाजपा की सरकार आज विपक्ष को नैतिकता का पाठ पढ़ा रही है। ठीक है, समय समय की बात है। देखिए, भारत दुनिया का सबसे बड़ा लोकतंत्र लोकतांत्रिक देश है।
नहीं, वो कह रही है आप बिखरे हुए हैं, वो कह रही है दो हज़ार अठारह में आपने कोशिश करी, दो हज़ार उन्नीस में कोशिश करी, दो हज़ार अठारह में कोशिश की, दो हज़ार उन्नीस में कोशिश करी, नहीं हो पाए सफल, वो ये कह रही है।
सड़क से लेकर संसद तक हम बचपन से सुनते आए हैं। हम
वही
प्रतीक जी मेरी बात प्रतीक जी मेरी बात कंप्लीट होने दीजिए प्लीज।
जी जी
मैं क्या कह रहा हूं कि भारत दुनिया का सबसे बड़ा लोकतांत्रिक देश है। सड़क से लेकर संसद तक हम अपनी बात कहने का अधिकार रखते हैं। सड़क पर आप हमको यह कह के रोक देते हैं कि हम अराजकता कर रहे हैं, हम आंदोलन कर रहे हैं। संसद में आप हमें बोलने नहीं देते। आप एक बात बताइए, क्या विपक्ष को अधिकार नहीं है पूछने का कि कोरोना की दूसरी लहर में सरकार विफल क्यों रह गई? क्या विपक्ष को यह पूछने का अधिकार नहीं है कि ऑक्सीजन की कमी से देश की जनता तड़प तड़प कर अपना प्राण दे दी?
right sir, right sir Anand ji, बिल्कुल आनंद जी,
क्या विपक्ष को यह पूछने का अधिकार नहीं है कि हमारे युवा जो बेरोजगार हैं, जिनको रोजगार देने का वादा प्रधानमंत्री जी ने किया था, आज वो सड़क पर भीख मांगने की नौबत आ गई? क्या विपक्ष को यह पूछने का अधिकार नहीं है कि हमारी माताएं बहनें सुरक्षित क्यों नहीं है? क्या विपक्ष को यह पूछने का अधिकार नहीं है कि जो किसान आठ महीने से ज्यादा से सड़क पर आंदोलन कर रहे हैं, उनकी बात सुनी जाए?
राइट आनंद जी, राइट आनंद जी, मुझे मालूम है के के जी आप मुस्कुरा रहे हैं। जी बिल्कुल सर, मैं आ रहा हूं, मैं आ रहा हूं, मैं मुझे मालूम के के शर्मा का सवाल यही है कि महाराष्ट्र मॉडल में मेरा क्या दोष है। महाराष्ट्र मॉडल में मुझे मालूम है आपका सवाल यही है, महाराष्ट्र मॉडल में मेरा क्या दोष है और केरल मॉडल फेल हुआ तो मैं क्या करूं, ये सवाल होगा, मुझे मालूम है के के शर्मा, मैं आता हूं, लेकिन आपके पहले दादा का नंबर है, वो बोलेंगे। वक्त तक छोटे से ब्रेक का, ब्रेक के बाद फिर हाजिर होंगे। जी आ, जो बात निकल के आ रही है ममता जी की मुलाकात सोनिया गांधी के बाद, उन्होंने कहा कि तीन साल का वक्त है, मैं सभी नेताओं के संपर्क में हूं। डॉक्टर साहब, संसद सत्र खत्म होने के बाद सबसे मिलकर बात करेंगे, मैं कार्यकर्ता हूं, देश पर जनता का राज होगा। Doctor K K Sharma, opening remark, फिर आगे बढ़ते हैं। जी टेन सेकेंड्स आपके।
बस मैं एक जवाब एक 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 जवाब शिवसेना के प्रवक्ता जी का देने के बाद में आपको प्रश्न पे आ जाता हूं।
जी जी
उन्होंने कहा कि क्या हमें प्रश्न पूछने का अधिकार नहीं है? प्रतीक जी, बिल्कुल प्रश्न पूछने का विपक्ष को अधिकार है, पर विपक्ष को किसी केंद्रीय मंत्री के हाथ से कागज छीनकर संसद के अंदर फाड़ कर फेंकने का अधिकार नहीं है। किसी भी पार्टी के और किसी भी विपक्ष को संसद की मर्यादा को तार तार करने का अधिकार नहीं है। किसी भी विपक्ष के नेता को स्पीकर की का अपमान करने का अधिकार नहीं है और इस तरह कागज लहराने की का कोई अधिकार नहीं है। कोरोना पे बात करनी होती है, सर्वदलीय बैठक से भाग खड़े होते हैं आप। सर्व जो है कोरोना पर इतना बाहर चिल्लाते हैं और अंदर बैठ के बात करनी होती है तो आप बहिष्कार करते हैं और ऊपर से ये कहते हैं कि हमको विपक्ष को दबाया जा रहा है। आप बात नहीं करना चाहते क्योंकि आपको पता है कि जब आप संसद में बात करेंगे तो आपके पूरे सारे पोल पट्टी खुल जाएंगे, इसलिए आपको यह डर लगता है। आप किसी मुद्दे पर बात नहीं करना चाहते। आप देश के ईमानदार करदाताओं के पैसे को का केवल जो है बर्बादी कर रहे हैं।
right sir, right sir. Anand Anand ji, हाँ हाँ हाँ
और इसी के साथ मैं कहता हूं प्रतीक जी प्रतीक जी प्रतीक जी मैं केवल एक बात कह के समाप्त कहता हूं जो ममता जी कह रही हैं, हमें
जी
प्रतीक जी, मैं केवल एक सवाल पूछना चाहता हूं उनसे।
प्रसन्नता होगी लेकिन आप अब बने विपक्ष, एक आप विकल्प भी बने, लेकिन ये ठीक वही हाल है विपक्ष का। प्रतीक जी, जो मैं पहले उदाहरण दिया कि एक जार में जैसे दस पंद्रह कछुए बंद कर दीजिए, एक चढ़ेगा दूसरा टांग पकड़कर खींच लेगा। आज विपक्ष पिछले सात सालों से इसी हालात पर खड़ा है और इसलिए मैं कहता हूं कि आपकी हालत कछुओं से बड़ी नहीं।
Right sir, right sir, taken your point, right sir, taken your right sir. Badal Debnath, मैं आपके पास आ रहा हूं।
प्रतीक जी,
बिल्कुल मैंने आप ही कहना है, सुनील सुनील जी कुछ कहना चाह रहे थे, मैं सुनील जी के पास से, बादल देवनाथ आप ही के पास आ रहा हूं। दादा आ रहा हूं, दादा दादा प्लीज, दादा मैं आ रहा हूं।
देखिए
सुनील कुछ कह रहे थे, मैं आ रहा हूं, आ रहा हूं दादा, आ रहा हूं।
प्रतीक जी, प्रतीक जी मैं के के शर्मा जी से केवल आपके आपके कार्यक्रम में यह पूछना चाहता हूं कि आपकी सरकार के जो मंत्री ने कहा कि पूरे देश में बिना ऑक्सीजन की कमी से एक भी मौत नहीं हुई, क्या वो सच है?
हाँ
और दूसरा एक सवाल, कांग्रेस के समय विदेशी बैंकों में देश का पैसा ज्यादा जमा हुआ या मोदी जी के नेतृत्व वाली सरकार के समय स्विच बैंकों में देश का पैसा ज्यादा जमा हुआ? ईमानदारी से बता दीजिए, दोनों सवाल देश ईमानदारी से सुनना चाहता है आपका जवाब।
के के शर्मा जी, पहले सवाल का जो पहला सवाल आपसे पूछा गया उस पर केंद्र ने राज्यों से रिपोर्ट मांगी है कि वो अपनी रिपोर्ट्स दें राज्य केंद्र को कि ऑक्सीजन की कमी से किसकी मौत हुई। दूसरे का सवाल का आप जवाब देना चाहेंगे देंगे। पहला, पहला मेरे पास जानकारी है वो मैंने दे दी। आ, दादा दादा का वक्त है, आ, उसके बाद रिप्लाई करेंगे। आ, आ, जी दादा, बादल देवनाथ।
मैं मैं प्रतीक जी बड़े भैया, मैं दो चार लाइन, बहुत सारे सवाल आ गया, मैं इसके लिए दो चार लाइन में जवाब देना चाहता हूँ। मैं मैं मैंने देखा जो पुरानी बार राम का बात के के शर्मा ने कहा, मैं के के शर्मा जी को कहना चाहता हूँ, राम आपका कैसे आ गया, कैसे भैया हुआ राम आपका है, राम सबका है, राम सबका दिल में रहता है। एक बच्चा भी कंस को हराया था, आपको पता है। मैं ये अभी कंस का बात किया, किस भगवान कृष्ण का बात किया तो बोला इसके मुंह से कैसे किया कृष्ण कंस का राम का नाम आ गया, तो ये के के शर्मा ने कहा। लेकिन मैं के के शर्मा जी को कहना चाहता हूँ, के के शर्मा जी जो बात है, कोरोना जब शुरू हुआ था तब आप लोगों ने पूरे देश को तो ताली बजाया, दिया जलाया, सब कुछ करा दिया, बाजी बाबा सब कुछ करा दिया, लेकिन कोरोना अभी तक खत्म नहीं हुआ के के शर्मा जी। और दो साल में चार लाख पंद्रह हजार का लोग कोरोना के कोरोना में मर गए, और इसका जिम्मेदार और जिम्मेदारी कौन लेगा के के शर्मा जी, इसको जवाब इसका जवाब आपको देना पड़ेगा। और तीसरा बात है, महंगाई कितने हुआ, पेट्रोल डीजल का ये सौ पार किया पेट्रोल डीजल, और आप बताइए गैस का दाम कितना है, पूरा देश में किचन में तो आग ज्यादा, तो आप जवाब आपको देना पड़ेगा।
दादा डॉक्टर साहब आ रहा हूं मैं, डॉक्टर के के शर्मा आ रहा हूं मैं आपके पास आ रहा हूं, वेट करिएगा।
और मोदी का और विरोधियों का काम क्या होगा पार्लियामेंट आश्रम में, ताली बजा के वो वहां से निकल जाएगा।
श्रीवास्तव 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 दादा दा बादल देवनाथ, बादल देवनाथ, कोरोना कहाँ इंडोनेशिया में हालात मालूम है आपको?
फिर सब
इंडोनेशिया के मालूम है हालात क्या है इस वक्त?
तो दादा कहीं नहीं खत्म हुआ, वो तो अभी लड़ने की सतत प्रक्रिया है वो। जी शुभरास्ता जी, मैनेजमेंट की जरूरत है, बढ़िया मैनेजमेंट की जरूरत है, ये बात आपकी सच है।
बिल्कुल।
जी शुभरास्ता जमा, now you please reply. Ji
Prateek ji, इसी शो में कोरोना के दौरान जब भी चर्चा हुई, मुझे लगता है कि सबने देखा किस तरीके से हम जैसे लोग जो कि बहुत कोशिश करते हैं कि अब जितना ऑब्जेक्टिव हो सके उतना ऑब्जेक्टिव तरीके से, वस्तुनिष्ठ तरीके से अपनी बात रख सकें, सबको सर, सब, सर, सरकारों को बिल्कुल घेरे में लिया गया, कहा गया कि जो चीज़ें, जो व्यवस्था करनी थी वो नहीं की गई। लेकिन इस बात से भी हम कैसे इनकार कर सकते हैं कि वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने इसी उत्तर प्रदेश सरकार को कितना सराहा है कोविड मैनेजमेंट को लेकर के। ये आ, देश की जनता भी देख रही है, बाहर के लोग भी देख रहे हैं कि किस तरीके से हमारे देश में कोविड मैनेज हुआ। निश्चित रूप से जिनके जिन जिन घरों के चिराग बुझे, जिन
सुनील आ रहा हूं मैं, सुनील
ये
जिन लोगों को, को झेलना
आ रहा हूं।
ये भी हमने गंगा में लाश तैर रहे थे मैम, सब देखा है।
पड़ा, दंश झेलना पड़ा, उसको उस सर एक तो मुझे समझ में नहीं आता कि आप लोगों को बीच में बोलने की बीमारी क्यों है।
नहीं नहीं दादा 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 बोलने दीजिए, दादा बोलने दीजिए, बोलने दीजिए, दादा बोलने दीजिए, फिर आप रिप्लाई रिप्लाई करिएगा, फिर आप रिप्लाई करिएगा। हाँ
आपको पता है कि नहीं?
ईज ऑफ डूइंग बिजनेस आपके यहाँ है नहीं। हेल्थ पैरामीटर्स में ममता बनर्जी ने पूरे स्टेट का बेड़ा गर्क करके रखा हुआ है। किसी भी कॉन्स्टिट्यूएंसी में बंगाल के घूम के चले आइए, चार पहिया गाड़ी अच्छे से ट्रैवल नहीं कर सकती, और यहाँ बैठ करके आप देश को ज्ञान दे रहे हैं डेवलपमेंट मॉडल के लिए। थोड़ा संयम रखिए देवनाथ दा, मैं उस टोन में बात नहीं करना चाह रही आपसे।
बिल्कुल साहब तो रखा हूँ, सब साहब में हूँ, लेकिन आप
आप बोल रहे हैं, मैं चुपचाप सुन रही हूँ। स्ट्रीट फाइटर है, स्ट्रीट फाइटर है, लोग तो दीदी को स्ट्रीट शूटर भी कह रहे हैं क्योंकि आपने अपने विपक्षियों को भून डाला।
का डर है दीजिए मैडम,
देश के दे, देश की संसद में बैठने वाले इतने बड़े नेता, इतने सज्जन नेता डॉक्टर स्वपन दास गुप्ता जब गए, आप लोगों ने उनको अड़तालीस घंटे तक बंद करके रख दिया, अब फिर भी जबरदस्ती बीच में बोले जा रहे हैं देवनाथ दा।
डर है नहीं? डर का माल आपसे बात तो डर इसलिए
क्या तरीका है ये आप लोगों के बात करने का?
हटाने के लिए
आप लोग तो विपक्ष का चेहरा बनने के, के लायक भी नहीं है।
ममता बनर्जी ममता के खिलाफ एक मेरा है ममता बनर्जी, आप मान लेना चाहिए।
प्रधानमंत्री की दावेदारी छोड़ दीजिए। आप लोग इतने बदतमीज प्रवक्ता हैं कि आप लोगों तो आप लोग तो आप ही के शो में बैठ करके सुनील
शुभरास्ता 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 शुभरास्ता
ममता
यादव जी भी बात कर रहे हैं ना,
शुभरास्ता शुभरास्ता
बनर्जी को
एक अदब से बात कर रहे हैं वो।
जी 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 दादा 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 बादल देवनाथ, बादल दादा मैं दे दूंगा आपको, दे दूंगा।
अच्छे दिन अच्छे दिन।
सुनील मैं आ रहा हूं, आपने आवाज उंगली आवाज उठाई है, मैं आ रहा हूं, आपके पास आ रहा हूं। श्रीवास्तव को कंप्लीट करने दीजिए। श्रीवास्तव प्लीज कंप्लीट।
चुनावों के दौरान जरा उत्तर प्रदेश में आए और देखें, बात करने का लहजा और बात करने की तहजीब सीख लें।
जी राइट। सुनील आ, सुनील को जवाब देना चाह रहे थे। सुनील आप आप जवाब दीजिए। शिवसेना के सवाल पे डॉक्टर के के शर्मा ने एक सवाल पूछा था, आनंद दुबे आपने कहा था कि विपक्ष को बोलने का अधिकार है।
नहीं मैं जी
डॉक्टर के के शर्मा ने एक सवाल पूछा था कि यह अधिकार नहीं है कि कागज आप फ्लोर पे लें और फाड़ दें, यह अधिकार नहीं है। इसका जवाब देंगे आनंद दुबे, लेकिन सुनील यादव कुछ बोलना चाह रहे हैं। सुनील यादव then आनंद दुबे जी।
बिल्कुल बिल्कुल दूंगा, बिल्कुल दूंगा।
देखिए देखिए प्रतीक जी, क्योंकि के के शर्मा जी प्रथम प्रवक्ता और जो बीजेपी की द्वितीय प्रवक्ता बैठी हैं देवी जी,
देखिए
जी
मैं बड़े सम्मान से कह रहा हूं कि आप ये बताइए कि बाहर क्या उत्तर प्रदेश के बारे में लिखा गया, क्या उत्तर प्रदेश की गंगा मैया के किनारे की लाशों पर जिक्र नहीं करेंगे आप?
जी
शमशान घाट पर जो लाइनें लगी थी, लकड़ी नहीं बची, सरकार ने लकड़ी का इंतजाम किया, उस पर बात नहीं करेंगी? एक महिला अपने पति को मुंह से ऑक्सीजन दे रही थी, क्या वो दृश्य आप चर्चा नहीं करेंगे? एक मां अपने बेटे को ट्राली में बिठा करके सफर कर रही थी, चल रही थी, उस पर बात नहीं करेंगे? हम उत्तर प्रदेश की बुराई करने के लिए नहीं बैठे हैं, हम तो इसलिए बात रख रहे हैं कि तीसरी लहर आए तो हम भी सरकार, देखिए कोरोना से केवल सरकार नहीं लड़ेगी, हम भी लड़ेंगे, आप भी लड़ेंगे, सब मिलके लड़ेंगे। ये देश की लड़ाई है, दुनिया की लड़ाई है।
प्रतीक जी, आक्षेप लगाया गया इसीलिए जवाब का मौका जरूर
लेकिन क्या कोरोना में
बिल्कुल आप ही
दीजिएगा।
उत्तर प्रदेश में योगी जी के नेतृत्व में भ्रष्टाचार हो गया, उस पर बात नहीं करेंगे?
देंगे जवाब, मैं नहीं बोलूंगा, मैं एक सेंटेंस बोलूंगा उसके बाद दे दूंगा। Right Sunil ji, right Sunil ji, right Sunil ji,
भ्रष्टाचार पे तो बात करिए, किस तरीके से corona में बेईमानी हो गई।
right Sunil ji, right Sunil ji. आ, आ, Sunil आ, जी मैं एक बात कहना चाहूंगा बस। शुभ्रास्ता फाउंडर the churn के आ, से सदस्य हैं, उसके यहां से मौजूद हैं, सम्मानित हैं, पैनल में बुलाई जाती हैं, हर जगह जाती हैं, हर चैनल में जाती हैं, और उनका एक फेस है और उनके साथ साथ वो अपने विचार को रखने में बहुत सशक्त हैं ना। जवाब देंगी शुभ्रास्ता। शुभ्रास्ता जी।
मैं इनकी इस हल्की बात का जवाब देना भी नहीं चाहती कि मैं किसकी प्रवक्ता हूं, सेकंड द्वितीय प्रवक्ता हूं कि प्रथम प्रवक्ता हूं। इस तरीके की ओके ओछेपन की राजनीति ये ग्राउंड पे कर लें, यही उनको सूट करता होगा।
वो तो आपकी बातों से लग रहा है देवी जी।
तो सुनील जी, आप जवाब, आप जो बात कर रहे हैं उस पर बात करेंगे? मैं आपके मैं आपसे क्या गाली गलौज की भाषा पे उतरूं क्या आपके साथ? यहाँ पर कर सकती हूँ वो भी, लेकिन करना नहीं चाहती हूँ।
नहीं, आप उतर सकती हैं, आप उतर सकती हैं, हम तो भाजपा को
सुनील सुनील सुनील
प्रतीक
जानते हैं ना,
सुनील सुनील सुनील
जी, ऐसा
भाजपा
नहीं नहीं सुनील
कीजिए, आप सुनील यादव जी
उतर सकती है।
नहीं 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 नहीं
को बोलने दीजिए। नहीं
जब महिला का
ना
नहीं, मैं मैं इस
चीरहरण कर सकते
ना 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 ना
तरीके की मैं इस तरीके की चीप बहस का हिस्सा नहीं हो सकती।
हैं तो आप गाली गलौज क्यों नहीं कर सकती?
नहीं नहीं सुनील, विनम्रता के साथ, विनम्रता।
आप कर सकती हैं, आपके संस्कार होंगे तो आप करेंगी, हमारे संस्कार नहीं हैं।
शुभरास्ता, राइट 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 सर.
आपने अपने संस्कार तो अभी दिखा दिए सुनील यादव कि एक उत्तर प्रदेश की वोटर महिला को, को आप सुनने का मादा नहीं रखते, उस पर राजनीतिक लेबल का तमगा लगाए बिना बात नहीं कर सकते।
हाँ ठीक भाई, ठीक, ये हो सकता है कि हम झूठ बोल झूठ सुनने का मादा ना रखते हो, लेकिन हमारे संस्कार गाली गलौज वाले नहीं है देवी जी।
आप मुझे संस्कार की बात सिखा रहे हैं यहाँ पर। क्या झूठ सुनने का मादा नहीं रखते हैं? नहीं नहीं, ये ऐसा है ना देवी जी बोल करके, और नहीं नहीं एक सेकेंड एक सेकेंड सुनील यादव, एक सेकेंड, आप बोल रहे थे, मैंने बीच में नहीं कहा।
हो सकता है झूठ हमें बर्दाश्त ना हो।
आपने अगर मेरे पॉइंट पे कुछ कहा होता तो मुझे समस्या नहीं थी, लेकिन आप लोगों की आदत हो चुकी है समाजवादी प्रवक्ताओं, क्योंकि सीधे पर्सनल अटैक पे उतर आओ। कितने दिन तक ये राजनीति करेंगे? इसी राजनीति की वजह से उत्तर प्रदेश की जनता ने चपत लगा करके आप लोगों को बाहर कर दिया है सत्ता से।
नहीं, हम पर्सनल अटैक नहीं कर रहे हैं, हम तो कोरोना पे जो योगी जी ने भ्रष्टाचार किया है उस भ्रष्टाचार पे अटैक कर रहे हैं।
और सुनिए और सुनिए, अरे सुनिए भाई साहब, मैं बीच में बोल रही थी आपके, मैं बीच में बोल रही थी आपके, मैं आपके बीच में बोल रही थी, मैं आपके बीच में बोल रही थी, मैंने बीच में
हम योगी जी के भ्रष्टाचार पे अटैक कर रहे हैं, योगी जी के भ्रष्टाचार पे अटैक कर रहा हूं, और आपने कहा हम गाली गलौज कर सकते हैं, तो
Sunil ji
बोला था जब आप बोल
मैंने
Sunil ji Sunil
रहे थे।
कहा देवी जी आपके अगर संस्कार
ji Sunil ji Sunil ji
प्रतीक जी, मैं नहीं बात कर
होंगे तो आप कर सकती
Sunil ji
सकती, आप इनको
हैं।
Sunil ji Sunil ji नहीं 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 Sunil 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 Sunil, ना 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 ना, नहीं नहीं, मैं टोक रहा हूं, बिल्कुल टोक रहा हूं।
कहिए ये डिबेट करें, ये रैली करें, मुझे कोई मतलब नहीं है। I can not, no I can not Prateek ji, you You are as a moderator also आप इनको रोक नहीं रहे हैं, आप इनका ऑडियो डाउन कर सकते हैं पर आप कर नहीं रहे हैं क्योंकि आपको भी T R P चाहिए।
राइट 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 राइट, नहीं नहीं Sunil, audio down, audio down, Sunil audio down, Sunil audio down. Shubhrasta thirty second yours, मैं आपको बीस सेकंड और देता हूं, thirty second Shubhrasta.
मैंने डब्ल्यू एच ओ की रिपोर्ट का जिक्र किया तो मुझे भारतीय जनता पार्टी का प्रवक्ता बता दिया गया। तो मैं डब्ल्यू एच ओ की प्रवक्ता हूं या भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता हूं? इतना ज्ञान तो समाजवादी पार्टी के प्रवक्ताओं को होना चाहिए। एक इंटरनेशनल बॉडी की रिपोर्ट है, उसको कोट करना एक किसी भी संजीदा पॉलिसी एनालिस्ट का बिहेवियर है, लेकिन ये भोंपू समझ नहीं पाएंगे जो पॉलिटिकल पार्टीज के बैठते हैं यहां पर। मैं व्यक्तिगत आरोप प्रत्यारोप नहीं करना चाहती प्रतीक जी, सबसे मुखर आवाज अगर अगर कोरोना के दौरान रही थी तो मुझे लगता है one of the one of those political analyst थी जो सबसे ज्यादा सरकारों को आड़ में ले रही थी, चाहे वो Modi ji की सरकार हो, योगी जी की सरकार हो, ममता की सरकार हो या वो शिवसेना की सरकार हो।
I agree, I agree, I agree, I agree Shubhrasta, I agree, I agree with you, I agree with you, I agree.
तब इन लोगों को नहीं दिख रहा था कि मैं किसकी प्रवक्ता बन के बैठी हुई हूं।
Shubhrasta ने सवाल उठाए हैं, शुभ्रास्ता ने सवाल उठाए हैं, I agree.
और आज जब इनको इनको दंश ये हो रहा है कि मैंने बुंदेलखंड में पानी की बात कैसे कर दी, इनको दंश इस बात का है कि मैंने उत्तर प्रदेश में महिलाओं की सेफ्टी की बात कैसे कर दी। अरे आप देख लीजिए ना, उत्तर प्रदेश में आज महिलाएं जितना सशक्त तरीके से सड़कों पर निकल रही हैं, समाजवादी पार्टी के रूल में नहीं निकलती थी। मैं बिहार बिहार की बेटी हूं, उत्तर प्रदेश की बहू हूं। बिहार में लालू प्रसाद यादव ने जो कहर ढाया था जाति विशेष की महिलाओं के साथ, मैं कैसे मान लूं कि ये लोग मेरे नेता हो सकते हैं? मैं कैसे नहीं मानूं कि caste based राजनीति इस पूरी Political जमघट ने फैलाया हुआ है उत्तर प्रदेश और बिहार में।
Right right Shubhrasta, right Shubhrasta. Sunil, Sunil will respond, Sunil will respond, then Anand, I am coming to you. Sunil ji, ji
ji ji ji देखिए, मैं मैं सम्मान करता हूं कि
No, I am not listening to his response. I am not listening to his response. I
सम्मान, देखिए
इन्होंने
don't want to
व्यक्तिगत
ये बात
communicate with a
व्यक्तिगत टिप्पणी नहीं होगी,
कही।
person who has do does not have.
देखिए प्रतीक जी,
व्यक्तिगत टिप्पणी नहीं होगी, व्यक्तिगत टिप्पणी नहीं होगी ji.
I am sorry. I am sorry. ये इनको पहले इनको पहले माफी
Right right Shubhrasta,
नहीं, मैं व्यक्तिगत टिप्पणी नहीं कर रहा हूं,
मंगवाइए। इन्होंने मुझे किसी पार्टी का प्रवक्ता बोला कैसे?
Shubhrasta Shubhrasta,
मैं तो मुद्दे पे बात कर रहा हूं।
मैंने ये सर्टिफिकेट डिस्पेंसिंग एजेंसी है देश में, ये है कौन है कौन?
मैं तो ये कह रहा हूं कि इन्होंने ये कहा कि मैं बिहार की बेटी हूं, उत्तर प्रदेश की बहू हूं, ये सुन के अच्छा लगा।
खुद प्रवक्ता बन के आप पार्टी के बैठे हुए हैं और आप किसी भी ऑब्जेक्टिव व्यक्ति की बात नहीं सुन सकते।
लेकिन
अच्छा लगा।
मैं इनकी बात क्यों सुनूं?
क्योंकि हम लोग उत्तर प्रदेश के हैं, हमारे उत्तर प्रदेश में बहुएं इतना झूठ नहीं बोलती हैं, इतना झूठ नहीं बोलती हैं।
ये नेता है, ये जाकर के रैली में भाषण दे। ये जब तक बोलेंगे मैं लगातार बोलूंगी, क्योंकि मेरे ऊपर व्यक्तिगत आरोप लगाया गया है और इनमें डिसेंसी नहीं है कि ये माफी मांग सके अपने कमेंट
आप डेवलपमेंट पे बात कर रही ना,
शुभ्रास्ता
के लिए।
आपने
शुभ्रास्ता, मैं मैं
आप आनंद दुबे जी
बुंदेलखंड के
रोकता हूं, दो,
से बहस करवा
पानी
मैं दोनों को रोकता हूं,
लीजिए, मैं कर सकती
योजना पर बात
मैं दोनों को
हूँ, सुनील यादव
की है,
रोकता
को मैं नहीं सुनूंगी।
तो हम आपकी
हूं, दोनों को रोकता हूं, दोनों को
और आज
जानकारी के
रोक रहा हूं।
के बाद मैं सुनील यादव
लिए बता दें।
ऑडियो डाउन, ऑडियो डाउन, दोनों की ऑडियो डाउन। देखिए मैंने पहले भी डिबेट के पहले भी कहा था और ये बात मैं कह रहा हूं, शुभ्रास्ता सुन लीजिए, सुन लीजिए, रोश में नहीं, मैं सुन लो। मैंने उन्होंने कहा कि मैं बिहार की बेटी हूं और उत्तर प्रदेश की बहू हूं, और एक सम्मान है, दोनों का अपना सम्मान है। और मैंने उनसे पहले भी कहा कि बहुत वोकल रही हैं पूरे कोरोना के टाइम पे, बहुत वोकल रही हैं। उन्होंने गवर्नमेंट को भी बहुत क्रिटिसाइज किया है और ये बात सच है, इसी पैनल पे किया है। और मैं सुनील जी से प्रार्थना करता हूं कि बहू होने के नाते, उत्तर प्रदेश की बहू होने का भी उन्होंने जिक्र किया और एक नारी का सम्मान है। और आप बहुत पढ़े लिखे हैं सुनील जी, मैं जानता हूं आपको, और जिस जगह से आप आते हैं उसका सम्मान करिए और आप अपनी बात रखिए।
सम्मान।
आनंद, मैं आपके पास आता हूं बहुत सम्मान के साथ। अच्छे जी जी जी
देखिए प्रतीक जी, मैं फिर कह रहा हूं कि हम खुद सम्मान कर रहे हैं आपका, आपका भी कर रहे हैं और आपका भी कर रहे हैं, जिनको बुरा लग गया।
हम हम किसी महिला के खिलाफ बोले ये कम से कम हमारे संस्कार नहीं है। आज तक मैंने जीवन में किसी महिला के खिलाफ नहीं बोला, वो सच बोली हो या झूठ बोली हो।
क्यों आपको मैं किसी प्र... नहीं नहीं एक सेकंड सुनील जी सुन लीजिए, एक सेकंड सुनील जी, आप एहसान नहीं कर रहे मुझ पे सम्मान, मुझे सम्मान दे करके आप कोई एहसान नहीं कर रहे मुझे सम्मान दे करके सुनील यादव।
सुन लीजिए, अब हमारी सुन लीजिए। गाली गलौज की बात किसने की? गाली गलौज करने वाली बहुएं उत्तर प्रदेश की अगर, तब तो हमें खराब लगेगा ना।
मैं आपके बिजनेस डीलिंग्स की बात यहाँ खोलना शुरू करूं और किसी का कॉन्ट्रैक्टर बता दूं तो आपको कैसा लगे उस समय?
आप अपने आप को उत्तर प्रदेश की बताएंगे और गाली गलौज वाली बात करेंगे तो वो संस्कार तो हमको अच्छे नहीं लगेंगे।
मैं भी चाहूं तो पर्सनल हो सकती हूं सुनील यादव, लेकिन मुझे इस तरीके की राजनीति नहीं करनी आती।
हम तो चाहते हैं आप देश की बेटी हैं और देश की बेटी गाली गलौज पर उतर आए या उतरने की बात कहे, और पढ़ी लिखी बेटी,
आपको मैं आपको आपको अच्छा लगे मैं इसलिए पैनल में नहीं बैठी हुई हूं। आपने जिस तरीके से मुझे
जी आगे बढ़ते हैं,
पढ़ी
कहा, मैं आपके
आगे बढ़ते
लिखी बेटी अगर
बिजनेस डीलिंग का
हैं, आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते
इस तरीके की बात करे
लिंक खोल दूं यहाँ पर
हैं, आगे बढ़ते हैं
तो हम आपकी
तो आपको मैं किसी का
सुनील जी,
बात से
कॉन्ट्रैक्टर
आगे बढ़ते हैं,
शर्मिंदा हैं,
बता दूं तो
आगे बढ़ते हैं।
हम तो
आपको अच्छा लगेगा?
विपक्षी विपक्षी एकता जी,
आपकी बात से शर्मिंदा हैं और हमें
अच्छा लगेगा आपको?
राइट राइट जी, सुनील जी,
समझ में नहीं आ रहा कहां से आप आपको गाली गलौज के
आप लोगों को दिक्कत
श्रीवास्तव
संस्कार मिले
है कि
दोनों को रोक रहा हूं,
हैं।
एक महिला
वो गलत
आ रहा हूं। के के
आपके उसी
जगह होगी।
शर्मा जी, के के शर्मा जी चैतन्य होइए। अब आप आप, आप डिबेट में मैं आ रहा हूं डॉक्टर साहब, डॉक्टर साहब आ रहा हूं, चैतन्य होइए जी। Anand Dubey will respond then.
Ji.
K K Sharma ji ने एक सवाल पूछा था शिवसेना से और कहा था कि आप फ्लोर पे जवाब दीजिए।
मैं उसी का जवाब दे रहा हूं, उसी का जवाब दे रहा हूं।
डॉक्टर के के शर्मा ने सवाल पूछा था। जी जी
आदरणीय के के शर्मा जी के प्रश्न का मैं उत्तर दे रहा हूं। पहले तो स्पष्ट कर दूं कि शिवसेना ऐसे किसी भी व्यवहार का समर्थन नहीं करती है जो असंवैधानिक है। लेकिन जब पहले दिन सेशन के आदरणीय प्रधानमंत्री जी ने कहा था कि विपक्ष को भी बोलने का हक है, विपक्ष की बात सुनिए, लेकिन भारतीय जनता पार्टी के तीन सौ से ज्यादा सांसद जब शोर शराबा करने लगे और विपक्ष को उनकी बात ही न कहने दें तो हाउस एडजर्न होगा। आपको पीछे ले, ले चलता हूं पच्चीस साल पीछे, जब सुखराम सुखराम जी केंद्रीय मंत्री थे और उनके ऊपर आरोप लगे थे, तो आपको याद होगा प्रतीक जी कि भारतीय जनता पार्टी विपक्ष में थी और उन्होंने पूरा सेशन का सेशन नहीं चलने दिया।
जी मुझे याद है।
तो बीजेपी ये कैसे कह सकती है कि एक दिन के जो खर्चे होते हैं वो देश को जवाबदेही बनती है, क्योंकि हमने तो आपसे ही सीखा है। तब शायद हम आप, हम आपके मित्र भी हुआ करते थे, आज हम आपके बहुत बड़े दुश्मन आपको लगते हैं। आप याद रखना कि दुर्योधन जो कौरव की सेना के मुखिया थे, ताकत में बहुत ज्यादा थे, उनके पास सेना भी बहुत ज्यादा थी, और सामने पांडव वो बहुत कमजोर थे, उनके पास सेना भी कम थी, लेकिन जीत हमेशा धर्म और सत्य की होती है। यदि विपक्ष कह रहा है कि पेगासस मामले में सदन में कोई कार्रवाई हो, कोई जांच कमेटी बैठे, मामला देश से आंतरिक सुरक्षा से जुड़ा है, तो आपको इस पर बहस या चर्चा करने में क्या आपत्ति है? आप इसका जवाब क्यों नहीं देते हैं? आप महंगाई के ऊपर बात नहीं करते, बेरोजगारी के ऊपर बात नहीं करते, किसानों के कानून के ऊपर बात नहीं करते, महिलाओं की सुरक्षा पर
राइट सर,
मैं जवाब देना चाहता हूं प्रतीक जी।
बात नहीं करते, तो आप सदन की कार्रवाई चलाना क्या चाहते हैं?
बिल्कुल आप ही देंगे डॉक्टर K K Sharma,
खाली आप ये चाहते हैं, नहीं खाली आप ये चाहते हैं कि मोदी जी बहुत बढ़िया इंसान हैं, मोदी जी की तस्वीर घर घर में लगा दीजिए विपक्ष वालों, यही देवता है, यही पूजनीय है, बाकी तो सब के सब जो है वो राक्षस हैं। ये चाहते हैं आप? अगर आप ऐसा चाहते हैं तो ये नहीं होगा।
डॉक्टर के के शर्मा।
आप कल्पना में क्यों हैं?
देखिए, मुझे प्रतीक जी, मुझे आश्चर्य है कि जो शिवसेना के प्रवक्ता हैं वो शायद दो सप्ताह से संसद के अंदर जो कार्रवाई हो रही है उसको देखा ही नहीं है इन्होंने, क्योंकि यदि ये देखे होते तो शायद स्वयं में शर्मसार हो गए होते और इन्हें समझ में आता कि विपक्ष वहां क्या कर रहा है। और फिर मैं ये कहता हूं कि आप कागज फाड़ने की कोई यकीन नहीं रखते तो आप कम से कम देख, एक मिनट, बीच में मत बोलिए, बीच में मत बोलिए, बीच में मत बोलिए।
मैंने तो पहले ही कहा कि कोई ऐसी घटना का
आपने अपनी बात कह ली, आपने कहा कि आप इसका पक्ष नहीं रखते, तो कम से कम आपके संजय राउत जो कि चूहे मरने पर भी बयान दे देते हैं, एक बार निकल के बाहर निंदा कर दिए होते, निकल के कहते कि जो जो टीएमसी के सांसदों ने जो वहां हरकत की है, जो स्पीकर का अपमान किया है और जो आज भी लोकसभा में अपमान हुआ है, हम उसका जो है खेद कर व्यक्त करते हैं, हम उसका निंदा करते हैं। क्यों जबान बंद हो गई है? आज क्यों जाके वो विजय चौक पर खड़े होकर बयानबाजी कर रहे हैं आपके संजय राउत?
उसका जवाब मैं दूंगा के के शर्मा जी, उसका जवाब मैं दूंगा टीवी पर आज।
और आप एक मिनट एक मिनट सुनिए, पहले सब आप सुनिए, पहले मैं मैं आपको पहले मैं बोलता हूं, पहले सुनिए मेरी बात। क्यों आज जाकर वहां संजय राउत वहां पर खड़े हैं? फिर क्यों नहीं कहते कि हमने वहां पर जो कागज फाड़े उसके लिए मैं खेद व्यक्त करता हूं?
हम्म क्यों आपको तकलीफ हो रही है?
नंबर एक, आप सुनिए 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 सुनिए, मेरी अभी मेरी बात पूरी नहीं है।
आपको तकलीफ हो रही है, आपको आपको बहुत बुरा लग रहा है
नहीं नहीं, बुरा क्या, आप यहां बैठ के ज्ञान बांट रहे हैं, अपनी नैतिकता दिखा रहे हैं। किस बात की नैतिकता? जब वहां पर फाड़ा जा रहा था तो उस समय संजय राउत क्यों बंद है, क्यों बंद थे आप?
तो आपका ज्ञान लूं तो आपका ज्ञान लूं। आ? समय के साथ पी डी पी के साथ चले जाते हो, समय के साथ बसपा के साथ चले जाते हो, समय के साथ अकाली
नहीं नहीं, आप हाँ, एक मिनट एक मिनट एक मिनट प्रतीक जी, इनको बंद
अरे सुन लीजिए
दल के साथ हो लेते
कराइए, ये
सुन लीजिए, आनंद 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 सुन लो,
हो, समय पर
यहाँ के वहां भाग
आनंद सुन
ममता दीदी
रहे हैं।
लीजिए, आनंद सुन लीजिए।
बहन लगने लगती है।
हाँ जी जी बोलिए डॉक्टर साहब, कंप्लीट करिए जल्दी।
आप इन, इनको ये ये कौन बोल रहे थे बीच में? ये शायद शिवसेना के ही प्रवक्ता थे ना। तो मैं शिवसेना के प्रवक्ता को कहता हूं कि पूरी जिंदगी बाला साहब ठाकरे कांग्रेस को गाली वो देते रहे। उन्होंने कहा कि मुझे राजनीति छोड़ना पसंद है पर कांग्रेस से समझौता करना नहीं। आज कैसे जाकर आप उनके चौखट पे एड़ी रगड़ रहे हैं आपके नेता, और आप यहां बैठकर ज्ञान दे रहे हैं।
पीठ पर छुरा, जब बीजेपी ने पीठ पर छुरा भोंका तब हमको हमको अपने असली रूप में आना पड़ा।
आपने आपने श्रद्धेय बाला साहब ठाकरे को श्रद्धेय बाला साहब ठाकरे को अपमानित कर दिया। आपने श्रद्धेय बाला साहब ठाकरे को अपमानित किया, आपको शर्म आनी चाहिए।
आदरणीय अटल बिहारी वाजपेयी जी की दिवंगत आत्मा यदि आज स्वर्ग से देख रही होगी इस भाजपा पार्टी को तो शर्मसार हो रही होगी।
उनके सिद्धांतों को आपने बलि चढ़ा दिया है, आपने बलि चढ़ाया उनके सिद्धांतों को। इसलिए मैं आपको कह रहा हूं, आज मैं आपको यह भी समझाना चाहता हूं, आप मेरी बात सुनिए, आज आज सुन लीजिए मेरी बात।
उन्होंने ऐसी भाजपा की कल्पना नहीं की थी भाई साहब शर्मा जी। और आज आज पूरा देश आडवाणी जी की जो स्थिति देखता है ना, हमारे आंखों में आंसू आते हैं आदरणीय आडवाणी जी को देखकर।
ऐस, ऐसी शिवसेना की कल्पना तो पूरे देश का महाराष्ट्र ने नहीं की होगी। ऐसे शिवसेना की कल्पना, एक मिनट एक मिनट प्रतीक जी बंद
आप हमको नैतिकता का पाठ मत पढ़ाइए, क्योंकि
हाँ हाँ जी
कराइए, मेरी बात पूरी होने
हम
जी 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 बोलिए
दीजिए, फिर इनसे बुलवाइए।
आपसे आपके
मैं इनकी सौ
बोलिए बोलिए
भ्रम जाल से
बातें सुनूंगा, मैं
बोलिए शैलेंद्र जी, शैलेंद्र
निकल चुके
सौ बातें
जी रुकिए,
हैं।
सुनूंगा।
हमें तो दुर्भाग्य है
मैं आ रहा हूं श्रीवास्तव आ रहा हूं।
मैं आज ये पूछना चाहता हूं, अभी अभी आप
कि अट्ठाईस साल आपके भ्रम जाल में हम कैसे
सवाल सुनिए आनंद
परिवारवाद की ज्ञान दे रहे
थे।
जी, आनंद जी सवाल सुनिए।
थे ना,
के के शर्मा से सवाल पूछ रहे हैं, के के शर्मा जी सवाल करिए, क्या कर रहे थे आप? जी के के शर्मा जी सवाल पूछिए।
ये जो ये जो पूछ रहे अभी ज्ञान दे रहे थे, ये अभी शिवसेना वाले जो ज्ञान दे रहे थे हमें परिवार उस पे कि बाला साहब चाहते तो वो प्रधान मुख्यमंत्री बन जाते, बिल्कुल सही नहीं बने।
हाँ
वो चाहते तो उद्धव ठाकरे को बना देते, बिल्कुल सही हम मानते हैं नहीं बनाया उन्होंने। लेकिन उद्धव ठाकरे ने क्या किया? उद्धव ठाकरे ने केवल और केवल सत्ता के लिए, कुर्सी के लिए सरेआम झूठ बोला, सरेआम झूठ बोला और सारे बाला साहब ठाकरे के सिद्धांतों को बलि चढ़ाकर जाकर कांग्रेसियों के साथ में मिल गए,
<laughs> जब आपने सुबह सुबह, प्रतीक जी बहुत बढ़िया मुद्दा, प्रतीक जी जब सुबह सुबह चौबीस नवंबर दो हज़ार उन्नीस को
राइट आनंद दुबे, आनंद
केवल और
आज अगर अटल
दुबे
केवल कुर्सी के।
बिहारी
जी जी मैं मैं आ रहा हूं आनंद दुबे, वक्त एक छोटे से ब्रेक का, ब्रेक के बाद मैं फिर हाजिर होता हूं। जो था वो विपक्षी एकता को लेकर था। mamata banerjee ने आज मुलाकात की सोनिया गांधी से साढ़े चार बजे के करीब चाय पर, और उसके बाद उन्होंने अब से कुछ देर पहले करीब छह बजे के करीब उन्होंने दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल से भी मुलाकात की है। और इसी पर सवाल आज बीजेपी ने भी उठाया था कि दो हज़ार अठारह में कर्नाटक चुनाव, दो हज़ार उन्नीस बंगाल चुनाव से पहले विपक्षी एकता हुई थी, लेकिन वो कहां तक कारगर साबित हुई, इन्हीं को लेकर आज सवाल था। लेकिन